दिन बर दिन इतनी हाइट पे पहुँच रहा हूँ रोज के मैं देख रहा हूँ टिक टॉक पे लगभग 300 के, 4 लाख, 5 लाख फॉलर बढ़ रहे हैं और तब ही पता लगता है, न्यूस में आता है कि हमारे बीच एक सूपरस्टार सुशान सिंग राजपूर की सुसाइड हो हेलो, मेरा नाम बृदुल मधोक है, मेरी एज 25 है, हाँ भाई, अधार कार्ड की कॉप्पी दे दूँगा, एज 25 है, अब आगे सुनिये कि मेरा जन्म दिल्ली से हुआ है, हाँ, दिल्ली में मैं पैदा वहूँ क्योंकि कहीं लोगों को समझ नहीं आ पाता है और कन्फ्यू आ रही है, कहीं, स्कोडा, उस ताइं सोनाटा, गोल्ड चलती थी, वो आ रही है, और यहां पे हमारे पिता जी हमें साइकल पे स्कूल छोडने जा रहे हैं, मैं, महां, मेरा ये बैग्राउंड है, और वहां से लेके, कहां अब मैं हूँ, यह आपको मैं बताता हूँ, तो भी लोग साइन्स या एंजिनरिंग करते हैं, बिलकुल वैसी ही मेरी स्टोरी रही है, क्योंकि पेरेंट्स ने थोड़ा सा बोला, भाई, एंजिनरिंग करनी है, तो साइन्स ले लो, स्कूल में ले ली, साइन्स, मार्क्स का चूट अच्छे आ जाते थे, तो इसलिए साइ अच्छी सी, उसके बाद 11 से तो बिलकुली ओफ हो गया है, मगर एंजिनरिंग कर रहे है, क्योंकि ममी पापा ने का है, उसके बाद अच्छी नौकरी मिल जाती है, अच्छा पैकेज मिल जाता है, एक स्टेबल लाइफ हो जाती है, इसलिए इंजिनरिंग कर दी शुरू, फिर सेकेंड एर में किसी ने बोल दिया, भाई तेरी हाइट अच्छी है, मॉडलिंग के लिए क्यों नहीं ट्राय करता है, और तभी-तभी हमारी एक फैशन सोसाइटी बहुत जादा पॉपलर थी, because of obvious reasons, क्योंकि एंजिनरिंग में वैसे भी लड़कियां कम होती है, तो ए नहीं लोग भाई बड़ी प्रैक्टिस कर रहे थे, उनका नहीं हुआ, वो पतानी क्या देख रहे थे, लक देख रहे थे, क्या सीन था, बट भाई उस पूरे के पूरे सिनारियों ने एक मेरे अंदर कीड़े का जनम दे दिया, और वो कीड़ा था, भाई में को ना मॉडल बनना है, वैसे भी थोड़ी मिडल क्लास फैमिली से जब होता है, इनसान को दिखता है कि हाँ ये एक उपरचुनिटी है जिससे आप पैसे कमा सकते हो, भाई मैंने पैसा वहां से कमाना शुरू करा, एक शूट, दो शूट, धाई हजार, तीम हजार, धीरे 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 धी लाक में फैशन वीक करा, गौरफ गुपता के लिए, दुरूफ कपूर, ऐसे बड़े बड़े डिजाइनर्स के लिए, एक टाइम पे तो ऐसा भी हो गया था कि अपने मुमी पापा को मैं 40 फीट लंबी और उची इतनी बड़ी अपनी होडिंग दिखाने गया, और मतलब बहुत अच्छा लगा फेसबुक पे तब फेसबुक का क्योंकि दौर था इंस्टाग्राम इतना ज़ादा के किन नहीं हो चुका था, तो फेसबुक पे फ्रेंड्स, फ्रेंडस और फ्रेंड्स को पता लग चुका था कि भाई, ये एक मॉडल है और एक मॉडलिंग कर रहा मतलब even मैंने तो ट्रिपल ई से इंजिनरिंग करी, ट्रिपल ई मतलब electrical electronics, बट मैं क्योंकि ट्रिपल ई की jobs बहुत कम होती है, लोग जो इंजिनरिंग करें हो, correlate कर पाते हैं, तो इसलिए मैंने IT वाले लोगों के साथ compete करा, मैंने language सीखी और PHP developer की job में को मिली EY company में, जो big four लोग बोलते हैं, और वहाँ पे एक अच्छा खासा में को package मिला, मुझे लगा कि भाई package मिल गिया, family से अगर मैंने पूछा कि भाई मैं मुंबई जाना चाता हूँ अपने acting के सपनों के लिए, इतना बड़िया package के बाद, तो वो घरवाले जूते देने वाले हैं, तो इसलिए फिर में को लगा, जूते पढ़ने से जादा बेटर है, मैं एक साल लगातार काम करता हूँ, पैसे कठे करता हूँ, उसके बाद मुंबई जाता हूँ, meanwhile, मैं अपनी body पे focus करता हूँ, क्योंकि मैं nutrition का course पढ़ूँगा, क्योंकि nutrition का भी course मैं इसलिए पढ़ना चाहरा था, अगर आप gym में जाते हो, और बोलते हो, कि भाई, मुझे body बनानी है, हर gym trainer एक ही चीज बोलेगा, बेटा, ये steroid ले ले, तो मैंने सोचा है, steroid, steroid, steroid के चक्कर में ही पढ़ना, मैं को nutrition पढ़ना है, वो मैं को अच्छी तरह से सिखा देगा, एक knowledge देदेगा, और उसके बाद मैं वो चीज अपने पे apply करूँगा, and then मैं eventually body बना पाऊँगा, तो मेरा होता था, Monday से Friday मैं EY में job कर रहा था, and Saturday संडे सिर्फ होता था, वो दो दिन मैं खुद पे अपने उपर kind of काम करता था, nutrition की पढ़ाई कर रहा था, अब nutrition का जो course था, मेरा 6-8 महीने का था, वो जब खतम हुआ, उसके बाद ही एक accompanying course था, of naturopathy, naturopathy एक ऐसी study होती है, जिसमें आप ऐसे herbal जो भी सारे के सारी चीज़ें होती है, ये सारे के सारे spices, ये ayurubedic चीज़ें, इससे आप अपनी body को कैसे heal कर सकते हो, इसकी पूरी की पूरी study होती है, मैंने बिलकुल नहीं सोचा था, के भाई वो naturopathy कल को, मैं कल को कोई नुस्के दे रहा होंगा या कुछ भी, but like मैं सुशुट समिता जो एक ayurubedic बहुत effective किताब होती है, जिसमें हर चीज़ का solution है, कि आपका पेट दर्द हो रहा है, पेट की वज़े से आपकी बाल खराब हो रहे हैं, आपका मेभी जैसे dryness है आपकी skin पे, और उस वज़े से आपको dandruff हो रहा है, यह सारी correlations और इसका ayurubedic solution, सुशुट समिता जैसी किताब में है, मैंने बो भी पड़ी, अब इन सब की certifications और इन सब चीज़ों के साथ, मैंने अपनी body भी physique बना ली थी, एक साल हो गया था, पैसे कटे कर लिए, घर वालों से मैं directly नहीं बोल सकता था, कि भाई मैं को मुंबई जाना है, और आप पैसे दे दो, इसलिए मैंने एक साल का काम किया, पैसे कमाए, ताकि सिर्फ मुझे सिर्फ एक permission मांगनी पड़े, कि भाई देखो, मैं एक साल के लिए जा रहा हूँ, एक साल अगर मेरा कुछ नी बना मुंबई में, तो मैं वापिस आउँगा, और वापिस आके, जैसा आप बोलोगे, भाई नौकरी, जौकरी, ये वो सब चीज़ें, मैं वो कर लूँगा, और उनने का, चलो ठीक है, भाई, एक साल तो जीने देते हैं इसको, तो भाई, वही जैसे, जा जी ले सिमरन, अपनी जिन्दगी, वैसा वाला हिसाब किताब हुआ, मैं पहुंच गया मुंबई, मुंबई जाके, भाई, बिल्कुल टाइट आफ वेस हो गई, जी नी हुई, त्रिप्ती की भी नी हुई, बट उसकी लेला मजनू से भी पहली मूवी थी, और शादाप की वो पहली मूवी थी, और वो रिलीज नी हुई, मतलब ऐसे-ऐसे खेलाडी थे, जो इंतियाज लिके साथ वो मूवी कर चुका, और स्टेल मेरे साथ बैठ के ऑडिशन की लाइनों में खड़ा हुआ है, तो मुझे लगा भाई, ये तो competition कुछ जादा ही next level है, बट चलो ठीक है, हार नहीं मानी, धक्ये खाए, काम मिला, नहीं मिला, बट मेन चीज यही थी यार, चीज ना productive नहीं थी, meanwhile, मेरा flatmate था, और मेरा flatmate बनाता था TikTok पर वीडियो, में को बिलकुल भी TikTok के बारे में कोई idea नहीं था, उस time तो शाथ से music, नहीं नहीं, TikTok वैसे नाम बदल चुका था, बट वो उस time वोई lip-sync वाला scene ही चलता था, और में को, because of the obvious reasons, वो सब चीजें बेकार लगती थी, क्योंकि वो एक categorized logo ने कर दिया था, भाई, इस पर कोई भी वीडियो बनाता है, तो वो XYZ है, XYZ आप समझ जाओ, तो मैंने जोचा, हाँ, भाई, मैं क्यों वीडियो बनाओ, क्यों करूँ, बट उस time शाथ से gully boy आई थी, रिलीज हो चुकी थी, शाथ से उसका ट्रेलर आया था, बट उसका एक वो dialogue बहुत जारा famous हो रहा था, कि वो तेरी गली में, ऐसे मतलब लेक कुछ rap battle सी थी, जिसमें उसको एक लड़का चाहिए था, कि वो सारा का सारा inact करें उसके साथ, तो बड़ा request करता कि भाई कर ले कर ले, फिर मैंको लगा चलो ठीक है, भाई पता नहीं, बट लाइक जब मैंने उसके सथ वो वीडियो में inact करा, जो dialogues होते हैं, lip-sync आप करते हो, मैंको काफी अच्छा लगा, मतलब, पता नहीं, जाथ से कोई जानता नहीं, कोई पहचानता नहीं, मगर एक सी feeling आते हैं, कि हाँ, मैं अपनी छोटी सी movie का एक hero हूँ, मैंको feeling बड़ी प्यारी लगी, तो फिर मैंको लगा, यार, ये मैं भी करता हूँ, मैंने एक आद ऐसी lip-sync वगएरा करा, और तुम्हें पता या views कितने आयते हैं, 10, 15, 17, इस आपसे views, और वैसे भी मैंने views के लिए नहीं करा, बट मेरा ये ही था कि मैंको अच्छा लग रहा था, फिर एक आद ऐसी वीडियो बना रहा था, मेरी body वगएर अच्छी थी, तो लोगों ने ना comment करने लगए, कि भाई आपकी body ये कैसे बनी, ये वो ये वो, तो मैंने भाई उसोचा, चलो इसके पर एक वीडियो तो बनाओ, क्योंकि मैं ये ही चाहता था, ये steroid वाला scene, मैं लोगों को ना बताओ, और बताओ कि nutrition एक proper, आप diet follow करो, calorie deficit में आओ, तो आप कर सकते है चीज, मैंने वही चीज बताई, बट अग इंग्लिश में, अब जो मेरे 15-17 व्यूज आ रहे थे, वही 1.500 व्यूज आए, इस वीडियो पर, जिसमें मैंने इंग्लिश में बोल रखा था, और बहुत सारे कॉमेंट्स ऐसे हैं, यार हिंदी में वीडियो बना दे, हिंदी में वीडियो बना दे, मैंने सेम वीडियो हिंदी में बनाई, वही 100-500 व्यूज, साड़े 300-400 हो गए, तो मैं खो लगा, अच्छा चलो ये सही है, फिर मैंने अगले दिन उठके, एक और वीडियो बनाई हिंदी में, थोड़ी बॉडी से रिलिटेड, इसके आसपा से व्यूज, उसके बाद, लोगों ने ये बोलने लगा, यार आपके बाल काफी बढ़िया लग रहे हैं, आप बालों के लिए क्या करते हो, आपके दांत भाई बढ़िया लग रहे हैं, आप दांतों के लिए क्या करते हो, आपकी हाइट अच्छे लग रहे हैं, आप हाइट के लिए क्या करते हो, मुझे लगा यार अगर ऐसे सवाल आ रहे हैं, तो मतलब इसके लिए मैं कुछ ना कुछ तो जरूर लोगों को suggest कर सकता हूँ और ये चीज एवन मुझे तब भी ये पता थी क्योंकि मेरा जो college था उसमें मैं ये बोल सकता हूँ कि engineering student ना ऐसे रहते हैं जैसे मतलब लाइक उन्हों face भी नी धोते क्योंकि मतलब लाइक उनको ये लगता कि भाई शेर तो कभी मुही नी धोता तो हम क्यों मूद होएं मतलब face wash, tuner, sunscreen, moisturizer बड़ी दूर की बात है मुझे लगा यार वैसे ये चीज बतानी चीए क्योंकि ये बहुत mandatory चीज होती है मतलब लाइक these are something which is very much necessary मैं तो हर इनसान को बोलतों भाई आप 30 साल का एक लड़का या मी भी चलो 40 साल का एक लड़का देखो और 40 साल की एक महतरमा से आप compare करो तो आपको महतरमा 40 साल की नहीं लगेगी वो still 32, 35 की लगेगी और हमारा 40 साल का गबरू 50 का लग रहा हुआ क्यों क्यों कि हमने कभी skincare की आई नहीं तो मैंने सोचा भाई ये चीज बतानी चीए लोगों को मैंने ये थोड़े थोड़े नुस्के देनी रगा मैं आपको बता सकता हूँ वही 300-400 से कुछ हजारों में व्यूज़ आने लगे तो मुझे ये चीज हिट कर दी थी एक अलग हाई दे रही थी eventually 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 day by day day by day मैंने realize करा कि मेरी जो audience है ना वो जाधा तर tier 2, tier 3 cities की है और ये और ज़़धा react कर रही है और ज़़धा views दे रही है मुझे और और ज़़धा खुश हो रही है और और ज्यादा connect कर पारी है जब मैं थोड़ा साँ ज्यादा dramatic होता हूँ जैसे अगर मैं बोलू कि face wash आपको करना है उसके बाद आपको toner करना है उसके बाद आपको moisturizer करना है तो लोग बोलेंगा हाँ चलो ठीक है मगर यहीं पे मैं बोलू भाई face wash तो करना है उसके बाद आपको toner एकदम प्रे करना है और फिर moisturizer करके आया है हीरे निकलेंगे लोगों को इसमें आती है भाई अरे वा मुसकान आ गए अब कहीं के face पे मुसकान आ जाते और कहीं actually करने लग जाते और जो करते हैं उनको result मिलता है लोगों का बहुत प्यार आने लग गया वही 10,000 से सीधा 100 के 200 के में गो तो भाई और हाई मिल रही थी अब वही flow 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 मैं मैं बिल्कुल वैसे words catch कर रहा था वही layman language आ रहा था tanning पे लोगों ने बोलना शुरू करा तो मैं tanning पे बोलता था भाई tanning आपको उतार नहीं अरे एक कालक आपको उतार नहीं है तो आप ये करो बेसन, हल्दी और भाई मिक्स करके आप चेहरे पे लगा क्या मज़ा भाई like लोगों ने वो भी पसंद करा फिर मैंने सोचा तो लोग थोड़ सा और ज़्यादा घुश जाते हैं भाई, तू काला ऐसा नहीं दिखे यार ते को थोड़ा सा गुरापन चाहिए तो तू सबसे पहले ऐसा कर बेकिंग सोड डाले नीमू हलका सा ले अब ये बहुत ज़दा हानी का रख है तो इसको डाइल्यूट करने के लिए रोज वाटर डाल और फिर मिक्स करके चहरे पे लगा आयायायाय क्या मज़ा आने वाला है लोगों ने उसमें तो इतना प्यार दिया मेरी मिलियंस में व्यूज आने लगए भाई मैं तो बवाल हो गया मतलब लाइक ऐसा हो गया कि मिलियं मतलब अच्छा एक सकें मिलियं दस लाख लोग दस लाख लोग मुझे देख रहे हैं एक साथ तो दिन बर दिन इतनी हाइट पे पहुँच रहा हूँ रोज के मैं देख रहा हूँ मेरे दिमाग में कुछ ऐसा नहीं था कि भाई अरे ये तो ट्रेंड है इसका फायदा उठाना चाहिए आहा नहीं उस ताइम मेरे दिमाग में सिरफ एक ही चीज थी हमारे बीच सुशान सिंग राजपूच आज नहीं रहे इसकी उपर वीडियो बननी चाहिए क्योंकि उस टाइम न्यूस पे एक ही बात आ रही थी मेंटल हेल्थ उन्होंने सुसाइड करी क्योंकि उनकी मेंटल हेल्थ नहीं सही थी तो मैंने सोचा ये जो मेरा ओवर ड्रमाटिक एक तरीका है उससे मैं टिक टॉक के एक मिनिट के अंदर ये चीज नहीं बता सकता मुझे चाहिए टाइम और तब मैंने लोगों को बोला आप इधर आईए मेरे इंस्टाग्राम के अकाउन पे और उस पे मैं विस्तार में आपको बताता हूँ क्योंकि मुझे यही सिखाया गया है सुशल समिता में कि अगर आप नटमेक जैफल बोलते हैं हिंदी में उसे उसका अगर आप सेवन करते हैं तो आपकी इंग्जाइटी, स्ट्रेस लेवल आप काफी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं और उसी के साथ-साथ मैंने सोच है, मैं एड्रेस करूँ कि भाई, मेंटर हेल्थ is for real मैं आपकी हेल्प कर सकता हूँ एक अच्छे थेरेपिस्ट अगर आप डिल्ली में हो उससे कनेक्ट करने में मगर मैं यही एड्रेस करना चाहता था कि आप इस चीज को लाइडली ना लो अगर रोज आप उठ रहे हो और आपका कुछ करने का मन नी करा तो यह आलस नहीं है मेरे भाई यह शायद से कुछ और डीप चीज है जो मैं बताना चाहता था मगर वो एक मिनिट का जो दायरा टिक टॉक दिरेता है उसमें वो मैं बात नहीं रख सकता था मगर मैं आज भी यह बोलता हूँ कि जो मेरा तरीका और मेरा जो वीडियो बनाने का स्टाइल था वो सब गलत था और इसकी कोई भी जस्टिफिकेशन मैं नहीं देना चाहता मैं सिर्फ उस टाइम भी अपॉलिजी मांगी थी बाद में भी अपॉलिजी और आज भी इस मंच पे मैं अपॉलिजी मांगना चाहता हूँ कि वो मुझसे एक भारी गलती दी मगर इंटरनेट पे और रियल लाइफ में जब आप गलती करते हो ना जमीन आसमान का फरक होता है मेरे भाई जब रियल लाइफ में आप गलती करते हो पीपल फॉगेट मेभी पीपल फॉगेट मगर जब आप इंटरनेट पे गलती करते हो मुझसे बेटर इंसान नहीं है कोई ये समझाने वाला कि उसका रेप्रोकरिशन क्या होते है आज भी अगर कोईरस्ट वीटियो कोई इंसान बनाता है तो वो मिर से तीन साड़े तीन साल पहले की गलती सबसे पहले पोट्रे करता है, ये वहीं इंसान है जो काला गॉरा करता है चाः उसके बाद मैंने 100 वीडियोस बनाए कि भाई, तुम्हारी स्किन टोन पर फरक नहीं पड़ता, मैं वो वीडियो सिर्फ इसलिए बनाता था, ताकि लोगों को समझा सकों क्योंकि लोगों को skin regenerate करने का मतलब नहीं समझ में आएगा लोगों को ये समझ में आएगा भाई तुम्हारी bloating कम हो जाएगी लोगों को ये समझ में आगा रहे भाई मोटा सा है पतला कैसे करें लोगों को वो नहीं समझना था और सामने roasters को एक propaganda portrait करना था कि भाई देखो ये तना negative है सो इसे लिए ये XYZ चीजें कर सकता है जो आगे अपनी वीडियो में बताते थे और roast करने में उनको और मज़ा आता था और सामने वाले viewers को और relatability लगते थे कि हाँ भाई ये बंदा तो extreme toxic इंसान है बढ़ मैं बोलता हूँ मैं बहुत ज़्यादा misunderstood इंसान है क्योंकि गलती अगर आपको भी जॉब में भी करो ना तो उसकी repercussions सिरफ आपकी उपर आती है मगर यहाँ पे इंटरनेट पे वो repercussions आप पे आपकी family पे आपके parents पे वहाँ पे जब मैंने वीडियो बनाई apology वाली वीडियो बनाई तो apology वाली वीडियो पे ऐसे ऐसे comment आये थे कि भाई तुझे suicide करनी चाहिए थी तेरे माबापको उस दिन suicide करनी चाहिए थी और वो चीज ना मतलब अभी आपको हो सकता है कि शाद से पढ़के normal लग रहा हो बट एक इनसान पे जो हर टाइम शाद से लोगों का फाइदा देख रहा है उसको लोगों का बस प्यार चीए उसको वो भूख है उसका जब देख रहा हो और वही लोग ऐसा comment करते हैं तो मैं आपको बता नहीं सकता कि मेरी उस ताइम mental state क्या थी mental state मेरी बिगड़ी उस वज़े से जो physically मैं इतना ज़ादा दिखाता रहता था ये देखो abs, ये chest, biceps zero उसी के साथ-साथ brand तब मैं को बहुत मिल रहे थे टिक टॉक पे promote करने के लिए वो सब ने अपना-पना हाथ खीच लिया उसी के साथ-साथ मतलब financially तो मुझे ये सब चीज़ें हो रहा था mentally भी हो रहा था, physically भी हो रहा था और तब एक बहुत एतेहासिक चीज़ होती है TikTok ही bang हो जाता है मतलब मेरे आठ महीने था मैं सिर्फ TikTok पे और TikTok पे आठ महीने में 10.7 million मैंने गेन किया था अब जब हिम्मत हुई हफते-दू-हफते के बाद तब मैंने Instagram पे वीडियो डाली और वो तो बहुत तब मुझे पता लगा कि TikTok तो बंद हुआ है हुआ है लोग मुझे देखना ही बंद कर चुकी है वीवर्शिप जो पहले 100 के या 500 के थे Instagram पे उस पे वीवर्शिप आ जाती थी 200 के, 300 के वो लगबग डाउन हो चुकी है 5000, 6000 और उस पे भी लोग सिरफ और सिरफ गालियां दे रहे है ये हाल चल रहा था उस टाइम ऐसे ऐसे भी ख्याल आ रहे थे कि अब क्या जॉब करूँ जॉब में भी लोग पूछेंगे सीवी देखके कि क्यूं आया एक साल के गाप अच्छा तुम तो वही हो ना जिसने वीडियो डाली थी महले में भी नहीं बहार निकल पा रहा था फिर मैंको लगा करूँ तो करूँ क्यूं ब्लाइफ ना लै कोईब द्ल से करूं और उस पर लगा रहा हूं लगा रहा हूं तो कभी ना कभी आपको अचीवमेंट वो सकसेस महसूस होगी वो success आपको मिलेगी और मैंने सोचा यह चीज क्यों ना मैं real life में apply करूँ मैं जो यह एकदम हार मान चुका हूँ के भाई पांचजार views आ रहे हैं पांचजार से भी दसजार comments में गालियां गालियां आ रहे हैं तो क्यों ना मैं कोशिश करूँ मैं फिर से restart करूँ फिर से kind of मैं एकदम से फिर से कोशिश करूँ तो मैंने Instagram हो या फिर YouTube भी मैंने चालू करा था तब channel तो मैंने वो सब चीज़ें फिर से वीडियो बनानी चालू करी हाँ बिलकुल negative comments क्या बहुत जादा ही कह सकते हैं मतलब ऐसे comments जिसको देखके कोई भी इनसान बोले कि भाई नाई comments है वो ही जादा better है मगर उन comments के साथ भी मैंने रोज के रोज content बनाना चालू करा eventually मेरा ये phase कह सकते हैं कि धीरे धीरे just मतलब ऐस चीज़ पकड़ी रहा था लोगों को बोलता था भाई कलॉंजी लेके आओ मैं बोलता था आपको अपनी glass type skin चाहिए hydrogen peroxide लेके आओ मैं लोगों को बोलता था अच्छा आपके ये open pores हैं niacinamide acid लेके आओ तो लोग ऐसे हो जाते था अरे भाई ये कहां से हम लेके आए तो फिर मैंने सोचा क्यों ना मैं अपने सामने देखूं और पर्क हूँ कि मतलब जो भी चीज़ें assemble हो रही है तो मैं वही चीज लोगों के chemical free और बिल्कुल वैसा ही product दूँ जैसे actually मतलब like मैं बनवाना चाहता हूँ उनके लिए मैं उचाहता हूँ कि वो भी अपने घर में बनाएं तब मैंने अपनी website को एक जनम दिया जो कि मेरी mridulmudhuk.in पर और वहाँ पर सारे natural और organic products ही मैंने डालने शुरू करनी है और उसके उपर मैंने वीडियोस डालनी चालू करी लोगों को सबसे पहली बात है convenient लगा लोगों को ये चीज काफी नया लगा कि भाई ये तो चीज कुछ हटके ही है कि मतलब लग ये products और products भी ऐसे नहीं कि जैसे like normal face wash या फिर normal toner वो भी है सारे के सारे products मगर products like जैसे jawline exerciser की आपकी jawline के लिए exercise करने के लिए एक machine है एक tool है वैसे एक जैसे like logo के black patches हो जाते हैं यहाँ पे नाक पे मतलब like वो जो black heads बोलते हैं जिसे और उसके लिए like लोग salon जाते हैं और वो pin मारता रहता है और बहुत दर्द होती रहती है उसको हटाने के लिए यहाँ पे एक sticker आ गया तो मैंने एक acne removal patch करा चोटा सा लगता है वहीं पे patch और रात भर आपने रखा सुबा hydrophilic dressing होती है तो वो pimple हट जाता है तो ऐसी ऐसी चीजे मैंने मतलब like लाया जो logo के लिए convenience लाया तो logo को देख के इतना बढ़िया आया कि वो products भी उठे और उसके हिसाब से मेरे viewership भी उठे मैंने eventually देखा Instagram पे जहां पे बिल्कुल भटा गोल हो रखा था वहाँ पे मेरे products की वज़े से और उनकी convenience की वज़े से और लोगों को मैं को लगता था देखने में इतना मज़ा आता था कि वहाँ से products की तो भिकरी आलो हुई और viewership जो 5000 पे अटक जाती थी 10,00, 20,000,000,000,000,000,000,000 कहीं कहीं वीडियो lot पे 25, 40, 45 मिमन है जिसमें सिर्फ मैं वीडियो पे products दिखा रहो बस की कैसे इसको use करते है क्योंकि यूज करना ही इतना अठपटा सा था कि उन्होंने कभी ऐसा प्रोड़क्ट देखा ही नहीं था और उस वरे से ओविस ही बात है फॉलर्स उठने लगे अब मुझे लगा कि यूट्यूब पे भी मुझे फोकस करना चाहिए मेरे यूट्यूब पे और जहां इंस्टाग्राम की मैं बात कर रहा हूँ इंस्टाग्राम पे मेरे 2.4 मिलियन है मतलब इंस्टाग्राम को भी बहुत तगड़ी तरह से पिछार दिया यूट्यूब पे मैंने fashion सीगा, और यह जो यह मैंने आज पहन रखे jeans, यह मैंने खुद की पहने, लोगों के मैंने दिखाया कि यह jeans मैंने design करें, लोगों ने बोला भाई हमें चाहिए, मैंने ठीक है भाई, अपना clothing brand मैंने निकाल दिया, लोगों को मैंने बोला, acting और modeling, अगर आपको करना एक सही तरीका, नहीं, नहीं, पैसे नहीं देने आपको, नहीं आपको audition के लिए, या फिर x, y, z के लिए कोई पैसे देने, नहीं casting couch करने, यूँकि मेरे साथ बहुत offer है, बट एक सही तरीका भी है, ऐसे ऐसे आप dodge कर सकते हो, वो चीज़ लोगों को बताई, लोगों को लगा, हाँ भाई, ये भी एक तरीका है, तो मैंने अपनी grooming workshops, जो डेली में होती थी, वो शुरू कर दी, आज की date में अगर देखा जाए, तो ये जो grooming products हैं, इससे जो earning होती है, उसका तो खैर major chunk अपने, जो हमारे employees हैं, उसके welfare में जाता है, मगर सारे businesses इकठे करें, और हमारा YouTube और Instagram की brand promotion के भी revenue अगर इकठा करें, तो भाई, कहना मतलब like, मुश्किल या असान होगा, मगर करोडों में आ जाता है yearly नी, monthly, इज़त जो समाज में थी नी, वहाँ से cut to, यहां तक situation आ गए, कि हर इनसान चाहता है कि हमारे माबाप इतना proudly बोलें कि हाँ, हमारा बेटा ये काम क इंजिनर रखी side में, वो अब एक actor है, वो एक actor बन चुके, animal movie में उनका role है, rocky rani में उनका role है, हाँ अभी छोटे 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 रोल कर रहे हैं, जो मैंने शुरू में कर रहा था, मगर आप ये सोचिए, एक इनसान की 40 साल के बाद, 40 साल के बाद, उन्होंने influence होके अपना shout out, मगर आप ये जानियें, अगर आपको content creation करना है, चाए downfall आये, चाए उपर आप उठरे हो, आपना हमेशा अकेली होते हो, मैं जब ये downfall आया, या जब मैं उपर भी उठरा था, चलो, दोस्त यार साथ में थे, मगर मुझे पता है कि जब नीचे इनसान गिरता है ना, तो असलियत के रंग दिख जाते हैं, तो आप ना हमेशा अकेले ही होते हैं, तो कभी भी आप complaint मत करना के भाई आप अकेले हो, कैसे कर पाओगे, हमने तो इसको देखा है, वो तो अपना पूरा गैंग के साथ वीडियो बनाता है, ये wines अपनी गैंग के साथ बनाता है, हमा ये भी कोई इनसान गालियां देता हो ना, अगर आपको खुद पे भरोसा है, अगर आपके अंदर एक जिद है ना, तो भाई आप कुछ भी कर सकते हो, इसका जीता जाता है, एक्जामपल मैं हो, और आखिर में मैं जोश टॉक को शुक्रियादा बोलना चाहता हूँ, क्यो इस फेज में हो, शायद से वो डाउनफॉल वाले है, या फिर शायद से वो अटकने वाले है, कहीं से कोई सल्यूशन ना मिल रहा हूँ, और उसके बाद उठने का शायद एक परसेंट हो मिल जाए, तो थांक्यू आज जोश परूश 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 इस वीडियो के बारे में अपनी राए नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं, और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें